तो आगे हम लोकेशन अबर 27 पर तो 27 में हमारे पास sign भी गिवन है, cause भी गिवन है तो जब भी दोनों गिवन होते तो हम लोग sign ले लेते हैं तो चलिए let you करते हैं कि sign हमारे पास हो x by 3, ठीक है ना? क्योंकि यहां पर हम पर जो angle है वो भी एक दफ़ा होता है तो हमने वो भी कर दिया है तो 1 by 3 आगया है, हमारे पास dx आगया है and यह भी हमारे पास 3 यह ठीक है हमलती होगी मिस से तो यह होगे हमने इसकी substitution कर ली है, यहां पर हमारे पास 3 की जरूरत नहीं है तो 3 को हम लोग du की तरफ भीज देंगे तो यह होजाएगा 3 du and यहां पर होजाएगा cos x by 3 and dx, तो चलिए अब इसको substitute कर देते हैं यहां पर यहां पर हमने इसको क्या रिया था, यहां पर हमने इसको u लिया था, तो यह हमारे पस क्या होजाएगा U 5 हो जाएगा एंद साथ में हमरे पर 3DU है तो 3 को बाहर लिखेंगे DU को अंदर लिखेंगे अब जैसे कि हमें power rule का पता है चल ही गया है तो हम क्या करेंगे अदर power rule यूज़ करेंगे तो हमरे पर आजएका 3 एंद यहां पर क्या हो जाएगा plus 1 divided by 5 plus 1 तो यह क्या हो जाएगा 6 divided by 6 plus 1 constant अगर हम लोग यहां पर देखें तो 3 और 6 हमारे पर cancel हो सकता है बिलकुल तो U हमारे पर cube हो गया है यहां पर हमारे पर आजएगा 2 and हमारे पर एक constant इसको चले रिख स्टिट्रिट करते हैं तो हमारे पर आजएगा sin 6 x by 3 and यहां पर हमारे पर आजएगा divided by 2 and plus 1 इसको आप बहर भी निकाल सकते हैं जैसे के 1 divided by यहां पर हो जाएगा sin 6 by x by 3 and plus 1 constant तो इस तरह से आप दोनों तरही के से लिख सकते हैं आपकी अपनी मर्जी है कि आपको जिस तरह से अच्छा लगिए इसमें आप अपनी मर्जी चला सकते हैं अब चलते हैं किसे नोबर 28 की तरह अब जैसे के हमें पता है कि tangent का derivative secant square होता है तो यहां पर अगर हमें tangent और secant दोनों मिला है तो हम लोग u को क्या ले लेंगे? u को हम लोग let करते हैं let u is equal to tangent x by 2 तो हम लोग tangent को ले ले लेते हैं tangent को derivative निकालेंगे यानि हमारे पास आजाएगा 1 by 2 secant square x by 2 and साथ में dx ठीक है 2 की ज़रत नहीं है तो 2 को हम पहेंच देंगे 2 du बन जाएगा and secant square x by 2 and साथ में dx चले इसको substitute करते हैं यहां तो यहां पर हमारे पास क्या आजाएगा tangent को हमने u लिया था u की power 7 हो जाएगी secant हमारे पास है 2 and du ठीक है तो हमने लिख दिया है power rule apply होगा 2 हो जाएगा u 8 हो जाएगा divided by 8 plus एक constant 8 और यह cancel हो जाएगा तो 1 by 4 आजाएगा and यहां पर u को substitute substitute कर देंगे तो हमारे पास आजाएगा tangent 8 x by 2 इन साथ में हमारे पास आजाएगा constant और यह हमारे पास answer तो अब हम लोग कुशनवे 29 पर आगए हैं अगर देखे तो आपको यहां पर थोड़सा मुश्किल लग जाएगा लेकिन यह बिलकुल भी मुश्किल नहीं है चलिए लेट करते हैं कि हमारे पास जो u होगा वो r3 divided by 18 minus 1 हो जाएगा ठीक है इसको हम लोग इसका derivative निकालेंगे substitute करना बोल गई थी ठीक है वो कभी कभी क्या होता है ज्याद़ चीज बोलो नो तो वह चीज बार बर मुह बे आती है तो अब बार बार substitute बोल रही हूँ तो जब मैं derivative निकालती हूँ तो गलती से निकलता है कि substitute ठीक है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 3 x हो हमारे पास square आ जाएगा and यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 18 और यह तो हमारे पास 0 हो जाएगा तो 3 और 18 को हम लोग divide कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा x square divided by 6 and साथ में dr आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर हमें 6 की जरुरत नहीं है तो हम लोग 6 को हम भीज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा du के पास 6 आ जाएगा and हमारे पास आ जाएगा r square and dr चलव ही इसको substitute करते हैं तो हमारे पास क्या जाएगा यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा 6 and du हम लोग लिएग देंगे and यहाँ हमारे पास क्या हो जाएगा यह new पे the power जाएगी 5 तीक है इसको हमने यहाँ पर लेया था तो 5 हो जाएगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा Y की पावर 6 हो जाएगी U की पावर 6 हो जाएगी divided by 6 यहाँ पर 6 दोनों कट जाएगे plus एक constant तो U को substitute करते हैं तो हमारे पास जो value है वो R cube divided by 18 minus 1 whole power 6 हो जाएगी plus एक constant और यही हमारे पास इसका answer है इसको उपर कर दो तो question number 30 हमने ले लिया है अच्छा मेरी बुक में यह जो value है यह 7 की थोड़ी सी blur है तो आप देख लीजिए confirm कर लीजिए कि 7 है या नहीं ठीक है न तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास जो हम लोग U को लेंगे let हमारे पास जो U है वो हमारे पास हो जाएगा 5 minus R की power 5 and 10 और whole power हो जाएगी 3 ठीक है इसको हम अच्छा whole power 3 मैंने खलती से लिग दिया substitute कर रहें power नहीं लगाएंगे और जब हम लोग इसका derivative निकालेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा minus 5 and हमारे पास R की power हो जाएगी 4 and साथ में हमारे पास आजाएगा 10 ठीक है यह हो गया है हमारे पास इतनों को हमनों cross कर देंगे DR भी लगाएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर हमारे पास आजाएगा minus R की power 4 divided by 2 and DR तो अगर देखे माइनस की भी ज़रूरत नहीं है 2 की भी ज़रूरत नहीं दोनों को हम क्या कर देंगे DU की तरफ भेज देंगे minus 2 DU divided by R 4 नहीं DR ठीक है ना पता नहीं आज क्यों बोलने में इतनी ज्यादा क्या हो रही है mistake हो रही है यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास इसकी जगा हम लोग U लगा देंगे U की whole power 3 हो जाएगे इसकी जगा हमारे पास आजएगा minus 2 and DU लगा देंगे हमेशा constant को बस डिरेक्टली आप बाहर लिख दे ठीक है थाकि ज़्यादा steps ना करने पड़े तो यहाँ पर क्या हो जाएगा minus 2 and U की power हो जाएगी 4 divided by 4 plus एक constant 2 और यह गया हमारे पास क्या हो जाएगा minus U की power 1 by 2 and U की power 4 plus C दीक है इसको substitute करेंगे तो हमारे पास आजएगी U की value 7 minus R 5 divided by 10 whole power 4 plus एक constant दीक है तो यह हमारे पास आगया तो question number 31 की तरफ आ गए है हम लोग यहाँ पर क्या होगा substitution में हम लोग ले लेंगे let U is equals to R 3 by 2 plus 1 अब अगर आप बोलेंगे आप यह वाला R भी तो ले सकती थी but अगर हम लोग गिवाल लेंगे तो दीक है 3 by 2 है जब हम लोग इसका derivative निकालेंगे इसका हम लोग derivative निकालेंगे तो 3 by 2 हो जाएगा एन X की पावर 1 by 2 आजाएगा इन साथ में DX आजाएगा और यहाँ पर of course DU आएगा 3 by 2 की जड़त नहीं है यहाँ पर भीज देंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 by 3 हो जाएगा and DU and साथ में हमारे परस X की पावर 1 by 2 and साथ में DR आजाएगा and यहाँ पर इसको substitute करते है तो हमारे पर क्या जाएगा 2 by 3 को बाहर लिख देंगे यह हो जाएगा sine U and DU अब हमें पता है कि sine को जो हमारे पर integral है वो हमारे पर minus cause आता है and यहाँ पर हो जाएगा minus यहाँ पर लिख देंगे cause हमारे पास आजाएगा U की value क्या थी X 3 by 2 plus 1 and साथ में हमारे पास एक constant यह ना लगाए ठीक है तो यह हो जाएगा हमारे पास इसका answer तो question number 32 में हमनो let कर देते हैं कि हमारे पर जो U है वो X की power 4 by 3 है and minus 8 है ठीक है तो चलिए अब इसको derivative नकालते हैं तो हमारे पास क्या आजाएगा 4 by 3 and X की power 1 by 3 आजाएगा 8 को 0 हो जाएगा 4 by 3 की जरूरत नहीं है तो हम लोग्या कर देंगे उसको replace कर देंगे और यहाँ पर आजाएगा यह हो जाएगा 3 by 4 and साथ में DU X की power 1 by 3 and DX अपना आजाएगा चलिए इसको substitute करते हैं यहाँ पर आजाएगा हमारे पास 3 by 4 बाहर and sign की value आजाएगी U and साथ में हमारे पास आजाएगा DU sign का हमें पता है कि minus cause होता है तो minus 3 by 4 लिख देंगे and यहाँ पर आजाएगा cause U plus a constant value को क्या कर देंगे substitute कर देंगे तो हमारे पास आजाएगा cause X की power 4 by 3 minus 8 minus है 8 plus a constant और इसी के साथ जो हमारा question है वो solve हो जाता है